अगर आपने आभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजी और साथ इस बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए तो गाइज यहाँ पे रेड्मी नोट 6 प्रो के लिए नया एक अपडेट आ चुके हैं तो यहाँ पर आप देख सकते कि मी युवाइट टैन पॉइट ट्री पॉइन फाइब पॉइंट जिरो स्टेबल अपडेट तो यहाँ पर दिखिए चेंज लॉप में आपको फस्ट यहाँ पर दिखिए आपको जून की सिकुरूटी पेच यहाँ पर मिल जाता है तो फस्ट यहाँ पर देखिए कुछ चीज यहाँ पर एड़ किया गया है Lock Screen and Status Bar में यहाँ पर देखिए New Introducing Customizable Lock Screen आपको यहाँ पर एड़ किया गया है इस Update में और यह आपको मिलेगा कि Setting में जाके यहाँ पर Lock Screen Plus Password Advanced Setting में जाके यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा और Next यहाँ पर देखिए कि Fixed Media Volume Could Not Be Restored After Receiving a Notification तो यहाँ पर यह Fixed किया गया है और Next यहाँ पर देखिए Principles for Wi-Fi Network में आपको यहाँ पर Optimization किया गया है और Lastly आपको यहाँ पर देखिए Mi Cloud में आपको यहाँ पर देखिए Synchronize जो है वो IMPROVE किया गया है और Guys अगर आपने अभी तक Google के मेरा Install नहीं किया है अपनी Redmi Note 6 Pro में तो आप Easily कर सकते हैं और Description में भी आपको Link मिल जाएगा तो आप Easy तरीके से आपको Google के मेरा जो है वो आपने पॉन में इंस्ट्रोल कर सकते हैं और यहाँ पर देखिए बाकि सब कुछ यहाँ पर ठीक तरीके से काम कर रहा है जो Portrait Mode है बहुत ही अच्छा पोटो आ रहा है तो चलिए आभी फोन को अपडेट कर लेते हैं और अगर आपको आभी तक यह जो अपडेट नहीं मिला तो डेस्क्रिप्शन में लिक मिल जाएगा आपको यह जो रॉम है डाउनलोड करके उसके बाद आपको यहाँ पर सेटिंग में जाना होगा सेटिंग में जाके आपको यहाँ पर दिखिए MIUI 10 में आप 4 या 5 बार यहाँ पर डबल टेप करिए उसके बाद यहाँ पर दिखिए 3. में जाएए जाके यहाँ पर दिखिए चूज अपडेट पिकेज यहाँ पर आपनी जो फाइल डाउनलोड किया है वो सिलेट करके ओके कर दीजिए उसके बाद अपनी फोन में वो इंस्टल हो जाएगा अपनी फोन में तो गाईज यहाँ पर हमारा जो फॉन है वो अफडेट कर लिया अपडेट करने के बाद हमारा यहाँ पर देखिए गूगल करमेरा ठीक तर गिससे काम कर रहा है यहाँ पर कोई भी इशू नहीं है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि गूगल के मारा ठीक तरिके से काम कर रहा है अब चलते हैं फॉन की सेटिंग में और सेटिंग में जाके आपको यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो नया यहाँ पर दिया गया है कि जून की सिकरूटी पेज आपको यहाँ पे दिया गया है इस अपडेट में और मी युवाई बर्शन यहाँ पर आप देख सकते हैं 10.3.5.0 यहाँ पर जो यह यहाँ पर दिसकते हैं कि लॉट स्क्रिंट और आई उसके बाद आपको लॉक्ट सेयं में यहाँ आप देख सकते हैं आपको लॉक स्क्रीन देखना हो को मिल जाएगा तो यहाँ पर और चेंज करके आपको दिखा लेता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तो यहाँ पर यह जो पीचर्स है यह आपको इस अपडेट में एड़ किये गये हैं और बाकी यहाँ पर दिखिए जो पॉट्रेट मूड है यहाँ टीक तरके से काम कर रहा है और केमेरा बहुत ही फास्ट यहाँ पर देखिए फोकस कर रहा है और AI दिखें यहां पर बहुती फरफट यहां पर detect कर लेता है तो यहां पर camera में बहुत improvement किया गए है तो यहां पर आप देख सकते हैं कि जो untutu benchmark के 1,17,000 तो यहां पर जो phone बहुती fast किये गया है इस update में तो यहां पर जो untutu score आप यहां पर आफ देख सकते हnt कि आपके सामने हैं यहाँ पर और गाईज अगर आपको Game Booster on करना है तो आपको simply यहाँ पर Security में जाए जाके आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा कि Game Booster, Game Speed Booster तो यहाँ पर आप Game Select कर लिजिए तो फिलहाल हमारा Phone में कोई Game नहीं है तो Game Select कर लिजिए उसके बाद आपना जो Game Booster वो on हो जाएगा तो गाईज इस वीडियो में इतना ही वीडियो को अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना मत बुलिएगा तेंक्स फूर वाचिंग मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में